इस काम में आपको चार घंटा ड्यूटी रहेगी और देख सकते हो कार्टून रखा गया है और इस कार्टून में क्या है, बस आपको डेली चार घंटा ड्यूटी रहेगी, फिर उसके बाद आपको अट्ठारह घंटा बीस घंटा आपकी जो कि छुट्टी रहेगी। और ये काम थोड़ा हल्का है, मैंने सोचा कि मैं आपको एक वीडियो बना के दिखा देता हूँ। और ये सामान है जो कि पैक करने के लिए है, सुबह में आपको आठ बजे आना रहेगा, फिर आपको बारह बजे तक आपकी ड्यूटी ख़त्म हो जाएगी। और ये सामान थोड़ा डेंजरस है जो कि पैक करने के लिए होता है। अगर आपको थोड़ा भी हुनर है पैकिंग करने के लिए तो आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छी salary मिलेगी। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि salary कितनी मिलेगी और ये सामान है क्या, ये क्या सामान है जो पैक करने के लिए आता है और बस आपको चार घंटा ड्यूटी क्यों होती है, इतनी कम ड्यूटी क्यों। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपको छः घंटा ड्यूटी मिलेगी इस काम के लिए, लेकिन इस काम में आपको बस चार घंटा ड्यूटी रहेगी और बाकी बीस घंटा आपको रूम पे रेस्ट करने के मिलेगा। आप जो, आपकी जो भी मर्जी, आप लोग जो भी करें, दूसरा भी काम कर सकते हो और टाइम के तौर पर। तो इसमें है परफ्यूम, तो देख सकते हो आप लोग, ये परफ्यूम वगैरह है, इसमें पैक करना रहेगा। तो मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। तो इसके अंदर पूरा कार्टून वगैरह है, तो देख सकते हो एक दो तीन कार्टून है, इसमें परफ्यूम वगैरह है, बहुत ही महंगा महंगा परफ्यूम है। अगर आप लोग यहाँ पे आते हो काम करने के लिए Kuwait में, तो आपको अच्छे से salary मिलेगी, जो कि 250 दिनार से लेकर 300 दिनार तक salary बनती है, जो कि हमारे इंडिया का बन जाता है लगभग सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये बन जाता है अगर आप तीन सौ दिनार की बात करें तो। ये कंपनी का नाम है, देख सकते हो, अत्याब अल मरसूद। तो इसमें ये कंपनी का नाम है, पूरा इसमें परफ्यूम वगैरह है। तभी ये परफ्यूम जाएगा दुबई, तो इसका एड्रेस आ चुका है, ये Kuwait टू दुबई जाएगा बाय कंटेनर, कंटेनर के द्वारा, बाकी गाड़ी के द्वारा ये जाएगा दुबई। तो यहाँ पे अगर आप लोग आओगे पैक करने के लिए तो आपको इतना सामान नहीं पैक करने का रहेगा एक दिन में। आपको इसमें देखो पूरा सिक्सटी कार्टून है, पूरा साठ कार्टून है। तो बहरहाल इसको हम लोग हिसाब कर लिए थे, तो अभी इसमें थोड़ा थोड़ा कार्टून पैक करेंगे आराम से। यहाँ पे काम करते हैं, कोई जल्दी वगैरह का, जल्दी वगैरह से जल्दी जल्दी नहीं करते हैं, बस एकदम सीधी सीधी बात। तो अब चार घंटा ड्यूटी भाई, अब क्या चाहिए आपको। तो देख सकते हो आप लोग पूरा परफ्यूम वगैरह है। और इसकी जो पैकिंग करते हैं, इसके ऊपर से बस कार्टून, यानी कि इसमें ऊपर प्लास्टिक वगैरह मारते हैं और इसमें स्टिकर लगाते हैं जहाँ पे जाना रहता है, जैसे दुबई जाना रहेगा तो इसके ऊपर लगा देंगे स्टिकर। तो यहाँ पे ज़्यादा काम नहीं रहता है। बाकी ये मार्क वगैरह है, इसको मार्को से इस पर लिख लेते हैं, ये मार्को से इसको लिखते हैं। तो बहुत से भाई लोग पूछ रहे हैं कि मुझसे, भाई यहाँ पे हम अगर आएंगे तो हमको क्या काम रहेगा, हमारी ड्यूटी कितनी रहती है, salary कितनी रहती है। तो मैंने बस आपको बताया कि यहाँ पे अगर आप लोग आते हो तो आपको जो salary मिलती है, ये काम चार घंटा था। और भी मेरे पास ऐसी ऐसी जॉब है जो मैं आपको आने वाले टाइम में बताऊंगा। और आपको यहाँ पे देख सकते हो एसी वगैरह लगी हुई है, बैठ के आराम से कुर्सी पे, और कुर्सी भी यहाँ पे लगी हुई है, और कुर्सी पे बैठ कर आराम से पैक करो, ना कि खड़े होकर। एकदम आराम वाला काम है भाई, कुछ भी नहीं है। बस आपको थोड़ा पैकिंग हिसाब से करना है, ना कि सामान टूटने पाए। और ये कार्टून है, इसमें एक एक कार्टून को आपको आराम से पैक करना है। और पैकिंग करने के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा टाइम देते हैं।
और जब सामान आपका पैक हो जाएगा तो यहाँ भी आपको रख देना है। और यहाँ पे गाड़ी आती है कार्गो की, ये शिपमेंट की गाड़ी आती है, बाद में ले जाती है। और देख सकते हो जैसा कि मैंने पहले भी आपको दिखाया था डिस्पैच जो यहाँ पे सामान रेडी हो जाएगा, फिर यहाँ पे ला के रख देंगे। तो जब पूरा रेडी होना हो जाने के बाद आपको सामान यहाँ पे रखना है, फिर आपने बाद में गाड़ी आएगी वो उठा के ले जाती है। बाकी कार्गो फ्लाइट वाली गाड़ी जो आती है हमारी कंपनी में रोज़ शाम को चार बजे आती है तो वो ले जाती है। और आप लोग ये भी देख सकते हो इसमें लिखा गया है डिस्टी डिस्टी नायर एट अब अल मरसूद, इसका कंपनी का नाम है। ये बहुत ही बड़ी कंपनी है और ये बिजनेसमैन आदमी है जो यहाँ जो दुबई में जाकर बिजनेस करेगा। और हमारी कंपनी कॉन्ट्रैक्ट पकड़ती है सामान का, जो कि सामान भेजने का, अच्छे से सामान भेज सके ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना हो सके। और दुबई में जाएगा ये कम से कम चार से पाँच दिन में पहुंच जाएगा। हमारी कंपनी आज इसको भेजेगी पूरा, आज ही पूरा चले जाएगा। शायद यहाँ पे बंदे और आएंगे पैक करने के लिए, चार से पाँच बंदे और एक्स्ट्रा कर दिए कर दिए जाएंगे ताकि सामान जल्दी से पैक होकर वो अपना मूव आउट हो सके, यहाँ से यहाँ से सामान निकल जाए एयरपोर्ट के द्वारा, ताकि उस बंदे को भी थोड़ा जल्दी से सामान मिल जाए और उसको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो देख सकते हो आप लोग ये पूरा सामान ही है। और ये पूरा कंपनी जैसा कि मैं पहले जैसा कि मैंने पहले आपको भी बताया था। तो चलिए आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। और ये चार घंटा की ड्यूटी है, ये आपको कैसी लगी? अगर आप लोग यहाँ पे आते हो काम करने के लिए Kuwait में तो आपको हो सकता है थोड़ा आराम मिले इस काम के लिए। और मैंने बहुत से भाई लोग का देखा कि बारह बारह घंटा ड्यूटी का देते हैं दो सौ दिनार, लेकिन ये इसमें चार घंटा ड्यूटी रहेगी, आपको मिलेगा दो सौ पचास दिनार से लेकर तीन सौ दिनार तक। तो मेरी कंपनी देती है, ना कि कोई झूठ है ना कि कोई अफवाह है। तो मेरी कंपनी देती है। यहाँ पे दो बंदे काम करते हैं, एक इंडिया का है, एक नेपाल का है, तो वो लोग पैक करते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को यहीं पेंट करते हैं यार। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है यहाँ के आने के बारे में, जॉब कैसे मिलती है और हमारा वीज़ा कैसे निकलेगा, आप लोग कमेंट बॉक्स में जाकर लिखिए, मैं आपके कमेंटों का आंसर देता हूँ। अगर नहीं दे पाऊँगा तो मैं एक ना एक दिन जरूर देता हूँ। अगर अच्छा कमेंट आपका रहेगा तो मैं आपके कमेंटों का वीडियो बना देता हूँ, क्योंकि कमेंट अगर अच्छा रहता है ताकि सबको हेल्प मिल सके। तो चलिए आज की वीडियो को यहीं पेंट करते हैं। वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।